नमस्कार, आज हम बात करते हैं एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है जो चाहे लैपटॉप हो चाहे डेस्कटॉप हो, उसके अंदर क्या होता है कि जब हम, मैंने ये पेन ड्राइव में देखी, ये लैपटॉप में देखी कि पेन ड्राइव लगा दी है, जो मैंने इसको USB bootable Windows Windows USB tool से बनाया, बूटेबल टूल से बनाया है इसको, और इसके अंदर है Windows 7। अभी मैं यूज़ कर रहा हूँ Windows 10, और Windows 10 से मैं 7 में क्यों जा रहा हूँ, इसका सबसे बड़ा कारण क्या है, और मैं परेशान हो गया हूँ Windows 10 से। कारण ये है कि Windows 10 जब भी इसका सिस्टम अपडेट होता है तो पूरा की पूरा विंडोज़ हैंग हो जाता है, और अपडेशन के दौरान अगर कोई बड़ी फ़ाइल है तो कम से कम एक घंटे दो घंटे तक मैं कोई भी काम नहीं कर पाता हूँ, तो मैं भी खुद परेशान हो जाता हूँ। तो परेशान होने की वजह से मैं Windows 7 में फिर से जा रहा हूँ। तो अब बात करते हैं कि मैंने इसको बूटेबल अब इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है। प्रॉब्लम क्या है, अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, लिखा है एफ नाइन से बूट डिवाइस ऑप्शन, मैंने दबाया है एफ नाइन, देखिए यहाँ पर एफ सेवन, एफ एट और एफ नाइन, ये दबाया मैंने एफ नाइन। तो डिस्प्ले पर क्या आया है इसमें, boot U S B boot manager, Windows boot manager, boot file. अब यहाँ पर मुझे मेरी जो है पेन ड्राइव है, ये वाली पेन ड्राइव है U S B SanDisk Cruzer Blade. अब सैनडिस्क क्रूज़र ब्लेड पर मैं ये यहाँ पर जो है इसको करता हूँ एंटर। एंटर करने के बाद क्या ऑप्शन आता है, ऑप्शन को देखते हैं कि क्या ऑप्शन आता है। यहाँ पर देखिए कि विंडोज़ लोडिंग फाइल्स जो है ये स्टार्ट हो गया है, यहाँ पर विंडो स्टार्ट हो गया है। और विंडो स्टार्ट के बाद हम देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम आ रही है और ये क्यों इंस्टॉल नहीं होगा। इसका सॉल्यूशन भी इसी में करेंगे और मैं आपको इसी वीडियो में बताऊंगा कि सभी लोगों की यही प्रॉब्लम है कि ये विंडोज़ इंस्टॉलेशन फेल होगा और इसको सोल्व सोल्व कैसे करना है। मैं सबसे बड़ी प्रॉब्लम है इसको सोल्व कैसे करना है ये बताऊंगा। देखिए ये आ गया Windows 7। Windows 7 में अब मैं जाता हूँ, इसको करता हूँ नेक्स्ट पर क्लिक। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद ये आया है इंस्टॉल नाउ पर। इंस्टॉल नाउ पर स्टार्ट हो रहा है, सेटअप इज स्टार्टिंग. अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम क्रिएट होगी, इस प्रॉब्लम का हमें सॉल्यूशन देखना है। ये फॉर्मेट मैं चाहता हूँ कि ये विंडोज़ फॉर्मेट हो जाए, फॉर्मेट करके मैं 10 से 7 में वापस आना चाहता हूँ, ताकि इसका एक मुझे फ़ायदा ये भी होगा कि Windows 7 की अपडेट कंपनी ने बंद कर दी है, तो ये विंडोज़ हैंग नहीं होगा।
और मुझ मैं क्या काम करना चाहता हूँ, मुझे केवल ऑफिस का वर्क करना है या कोई फ़ोटोशॉप चलाना है, आपके पास इतना समय नहीं। अब देखिए यहाँ पर यह है प्रॉब्लम इसकी। मेन क्या है आया है इसके अंदर लिखा है a required C D device driver is missing, if you have a driver floppy disk C D D V D और U S B flash drive please insert now. अगर आपके इस विंडोज़ के ड्राइवर है तो आप इसको CD या DVD के द्वारा इसको में DVD राइटर में लगाइए और इसको इंस्टॉल कीजिए पहले, इसके बाद ये इंस्टॉलेशन प्रोसेस होगी। अब ये विंडोज़ CD और DVD driver क्या बला है और इसके अंदर missing है, किसके अंदर missing है, इसके बायोस सिस्टम और इसके बूट फाइल में missing है। अब इसको हम कैसे ठीक करेंगे? अब मैं देखता हूँ कि इसको मैंने किया ओके, ओके करने के बाद क्या रिजल्ट आता है, no device driver were found, make sure that installation media contains that correct drivers, then click okay. अब इसके करने के बाद मैंने भी क्लिक ओके करा तो क्या ऑप्शन आया, यहाँ पर दो ऑप्शन है, ब्राउज एंड रीस्कैन। रीस्कैन का मतलब ये होगा कि आपके अगर आ, कोई आ, क्योंकि लैपटॉप में या डेस्कटॉप में तीन से चार पोर्ट होते हैं, हो सकता है आपने एक और पेन ड्राइव लगा दिया हो और वहाँ से आप इसको करना चाह रहे हो। तो अब आप देखिए यहाँ पर ब्राउज़ वाला ऑप्शन है, तो ब्राउज़ वाले ऑप्शन में आप जाएंगे तो यहाँ पर खुलेंगे आपको हार्ड ड्राइव के अंदर जो आपकी जो ड्राइव है C D E F G H, जो भी आपकी ड्राइव हो उस ड्राइव के अंदर अगर आपने कोई इसके ड्राइवर को रखा है missing ड्राइवर्स को, इसको वहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद आपकी आगे की प्रोसेस चलेगी। पर ये मेरे पास भी इसके कोई ड्राइवर इसके अंदर नहीं है और मैं परेशान हूँ कि अब करूँ तो क्या करूँ। मेरे पास ऑप्शन यही है कि मैं इसको फिर से मुझे क्लोज़ करना पड़ेगा। क्लोज़ करने के बाद ये करता हूँ तो ये विंडोज़ क्लोज़ हो जाते हैं। चलो आइए देखते हैं अब इसका क्या इलाज है। अब मैं इस इलाज ये क्या है कि मुझे ये इंस्टॉल करूँगा तो भी वही प्रॉब्लम है। मैं इसको करता हूँ close, are you sure want to close. इसको जैसे मैंने इसको क्लोज़ करा तो होगा ये कि विंडोज़ फिर से स्टार्ट होगा और स्टार्ट होने
हेलो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, इस पर गूगल पर जाइए और यहाँ पर utility support gigabyte इसको टाइप कीजिए। टाइप करने के बाद सर्च कीजिए। सर्च में जो पहला ऑप्शन मिल रहा है यूटिलिटी सर्विस सपोर्ट gigabyte, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर ये जो विंडो खुली है gigabyte एक वेबसाइट है जो आपको तरह तरह के सॉफ्टवेयर, मदरबोर्ड और चिपसेट, इंटेल वगैरह सबके उपलब्ध कराती है। आप यहाँ पर देख लीजिए कि आपका जो पीसी है, आ, जो आपका पीसी है जो प्रोसेसर है आपका कौन सा है, इसमें इंटेल का है या फिर रेडॉन है या फिर कौन सा है आपका, देख लीजिए। यहाँ पर ए एम डी प्रोसेसर है तो ए एम डी प्रोसेसर, तो आप यहाँ पर अगर आपको नहीं मिलता है तो आप एक ऊपर सर्च बार है जैसे ए एम डी प्रोसेसर के लिए, तो ए एम डी प्रोसेसर आप इसको ज़रूर देखिएगा कि थर्टी टू बिट या सिक्सटी फोर बिट आपका जो लैपटॉप या कंप्यूटर है, अगर थर्टी फोर बिट है तो थर्टी टू बिट और सिक्सटी फोर बिट है तो सिक्सटी फोर बिट वही डाउनलोड कीजिए। अगर नहीं मिलता है तो यहाँ पर सर्च बार में मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करने के बाद आपको, मैंने डाउनलोड कर लिया देखो पहले से, और डाउनलोड करने के बाद इसको आओ आर आर या जिप फाइल है, इसको खोलिए, एक्सट्रैक्ट कीजिए। एक आर आर फाइल से एक्सट्रैक्ट कीजिए। एक्सट्रैक्ट करने के बाद करना क्या है आपको, एक्सट्रैक्ट करने नीचे देखिए विंडोज़ ये जो है ये एप्लीकेशन है, इसके ऊपर डबल क्लिक कीजिए, इसको खोलिए। इसको जब आप खोलेंगे एक्सट्रैक्ट हो रही है तो ये है, इसको कीजिए यस, विंडोज़ इमेज टूल, इसको कीजिए यस। अब यह ये क्या, अब वो जो एरर मैसेज आ रहा था वहाँ पर, तो इसके अंदर क्या है कि जो ड्राइवर मिसिंग थे USB के अंदर, बूटेबल USB के अंदर, तो वो मैन्युअली ऑफलाइन, देखिए आप Windows 7 की इमेज में ऑफलाइन ड्राइवर इससे इंस्टॉल हो जाएंगे। आप यहाँ पर एड के ऊपर क्लिक कीजिए, N V M E drivers offline Windows 7 image click करने के बाद आप यहाँ पर से रिफ्रेश कर दीजिए। आपका पेन ड्राइव जो बूटेबल पेन ड्राइव पहले से बना रखा है उसको लगाइए यहाँ पर। लगाने के बाद इसको यहाँ से सिलेक्ट कीजिए, तो ये मेरा 3.7 जी बी का बूटेबल पेन ड्राइव है, इसको मैंने सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद करना है इसको स्टार्ट पर क्लिक। स्टार्ट पर क्लिक करने के बाद ये कम से कम 15 से 20 मिनट का समय लेगा। और ये ये जो ड्राइवर है उस बूटेबल पेन ड्राइव के अंदर ये जो तीनों टिक लगे हुए हैं यहाँ पर होंगे इंस्टॉल। इंस्टॉल होने तक इसको वेट कीजिए, कम से कम मान के चलिए 15 मिनट तक का समय लगेगा। और 15 मिनट बाद जब ये हो जाएंगे तो आपका जो ये प्रॉब्लम आ रही थी CD DVD.
देखिए फ्रेंड्स, अब ये जो है ये प्रोसेस लगभग लगभग पंद्रह मिनट लगे, पंद्रह सोलह मिनट। अब ये प्रोसेस पूरी हो गई है। मैं इसको करता हूँ क्लोज़। क्लोज़ करने के बाद मैं विंडोज़ को करूँगा रीस्टार्ट। रीस्टार्ट करने के बाद वही बूट विंडोज़ को करूँगा रीस्टार्ट, और रीस्टार्ट करने के बाद इसको वही ऑप्शन लाऊंगा मैं बूट। मेरे इस लैपटॉप में स्केप का जब मैं बटन दबाता हूँ तो बूट का ऑप्शन आता है। आपके अगर एचपी का, मेरा ये एचपी का लैपटॉप है, अगर आपके इसमें अगर नहीं आता है तो एफ टेन, एफ इलेवन या फिर डिलीट का जो बटन है यहाँ पर, देखिए एक डिलीट का बटन यहाँ पर भी है और एक डिलीट का बटन यहाँ पर भी, इसको भी प्रेस करेंगे तो री मतलब आपका बायस किस जो सेटिंग है बूट ऑप्शन वो ओपन हो जाएगा। वहाँ से आपको फर्स्ट डिवाइस बूट ऑप्शन जो डिवाइस है वहाँ से आपके USB सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आप आपका जो है लैपटॉप है या डेस्कटॉप है वो फॉर्मेट की कंडीशन में फॉर्मेट होने लगेगा। देखिए फ्रेंड्स, ये जो विंडोज़ रीस्टार्ट होने के बाद मैंने जो इस स्केप का जो बटन होता है मेरे लैपटॉप में, मेरे पास है एचपी का लैपटॉप और इसमें स्केप का बटन दबाने के बाद आया यह है ये सेटिंग्स। इसके बाद मुझे करना है, ये जाऊंगा इस पर बूट डिवाइस ऑप्शन यानी कि F9 दबाना है मुझे। F9 F9 दबाया तो F9 दबाने के बाद यहाँ पर आ रहा है boot option menu. Boot option menu में मैंने, मेरे पास है सेंड, देखिए सेंड क्रूज़र ब्लेड जो है मेरा ये पेन ड्राइव है, इसको करता हूँ एंटर। एंटर करने के बाद देखिए अब क्या होता है, Windows is loading files. Windows की लोडिंग, Windows 7 की जो है लोडिंग फाइल्स ओपन होने लगी है। और विंडोज़ फाइल ओपन होने के बाद क्या आता है हम देखते हैं, विंडोज़ इज़ स्टार्ट. क्योंकि पहले भी जब हम बूट कर रहे थे तब भी यही प्रॉब्लम थी कि विंडोज़ इज़ स्टार्ट आ रहा था, पर वहाँ पर एरर आ रहा था क्योंकि इसमें ड्राइवर मिसिंग का एरर आ रहा था। अब ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और देखते हैं आपके पास भी यही मतलब कि सबसे ज़्यादा आप इसमें परेशान होते हैं, कई बार यूट्यूब पर देखते हैं आपको मिलता नहीं है। मैं आपको इस आ, आपको इस वीडियो के साथ डिस्क्रिप्शन में इस जो ड्राइवर जो मैंने इंस्टॉल किया है विंडोज़ utility support gigabyte, वहाँ से इसकी लिंक दे दूँगा। वहाँ से आप बिना कुछ करे सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। मैंने किया इंटर, एंटर के बाद आ रहा है इंस्टॉल नाउ का ऑप्शन। इंस्टॉल नाउ के बाद आया है सेटअप इज़ स्टार्टिंग. देखिए इसमें कोई एडिटिंग नहीं है और ये सेटअप है स्टार्ट हो गया है। सेटअप स्टार्ट होने के बाद देखिए अब इसमें पहले ये ऑप्शन नहीं आ रहा था, अब देखिए ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। अब ये मुझसे पूछ रहा है कि आपको कौन सा वर्जन विंडोज़ का इंस्टॉल करना है, विन थर्टी टू बिट वर्जन या sixty four bit, sixty four bit version. आप सब, मैं आपको ये बता देता हूँ कि थर्टी टू बिट वर्जन आपका जो प्रोसेसर होता है, आपको कंप्यूटर जब आपके पास होता है तो आप ऑपरेटिंग सिस्टम देख सकते हैं कि thirty bit two thirty two bit operating system का ये प्रोसेसर है या सिक्सटी फोर का है। मुझे मेरे लैपटॉप के बारे में मुझे पता है कि यह सिक्सटी फोर बिट का है, तो मैं ये नीचे वाला ऑप्शन पर सिलेक्ट करूँगा क्योंकि ये मैं सिक्सटी फोर बिट के ही सिस्टम है और इसी पर करूँगा तो ये स्मूथली चलेगा। अब देखिए ये यहाँ से किया स्टार्ट, तो ये आ रहा है, यहाँ से कीजिए इसको एक्सेप्ट। एक्सेप्ट करने के बाद इसको किया मैंने नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद मुझे अपग्रेड तो करना नहीं, क्योंकि मैं इसको कस्टम इंस्टॉल करूँगा। कस्टम इंस्टॉल करने में अब ये देखिए यहाँ पर मेरा जो सी ड्राइव है, यहाँ पर देखिए एक पार्टीशन सिस्टम बना हुआ है। सी ड्राइव जो है ये मेरा प्राइमरी है, ये रिजर्व सिस्टम है, कंप्यूटर ने अपने आप को बना लिया है। मेरा जो है ये सी ड्राइव है, कौन सा, ये वाला डिस्क ड्राइव जो है विंडोज़ जो लिखा है ये सी ड्राइव है। इसके अंदर मैं इसको करूँगा, तो इसको करने से पहले इसको करना पड़ेगा आपको फॉर्मेट। तो फॉर्मेट करने के लिए आप हमेशा देखिए कि आप आपके जितने भी ड्राइव है यहाँ पर देख लीजिए, ऐसा ना हो कि आप कहीं आपका जो दूसरा जहाँ पर आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह कुछ पड़े हैं, जैसे मैंने लिखा है यहाँ पर ऑफिस, एक मेरा जो ड्राइव है मैंने सॉफ्टवेयर से बना रखी है, एक फैमिली है जो इसमें मेरे फैमिली से संबंधित रिलेटेड फाइल्स है, और ये एक सिस्टम ने अपने आप क्रिएट करके सिस्टम रजिस्टर पॉइंट बना हुआ है यहाँ पर। तो मैं करूँगा यहाँ पर, कहाँ पर, ये वाला कौन सा है, एक सौ उनपचास जी बी अड़सठ, तो इसके ऊपर मैंने इसको करा एंटर। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर डिस्क ड्राइव ऑप्शन, इसके ऊपर सॉरी डिस्क ड्राइव ऑप्शन पर जाऊँगा। तो डिस्क ड्राइव ऑप्शन पर आने के बाद यहाँ पर आप इसको गलती से भी डिलीट मत कीजिए, डिलीट करेंगे तो भी आपको दिक्कत होगी। आप इसको करिए फॉर्मेट, फॉर्मेट कर दीजिए। फॉर्मेट इसको पूछ रहा है यस, मैंने इसको कर दिया यस। और यस करने के बाद अब ये प्रोसेस लेगा और आप इसको, अब ये यहाँ पर क्या हुआ इसका असर, मैंने इसको फॉर्मेट कर दिया तो एक सौ उनपचास जी बी टोटल इसकी साइज़ है और फ्री स्पेस भी हो गई एक सौ उनपचास पॉइंट नाइन जी बी। अब इसको यहाँ से इसको सिलेक्ट कर लिया हमने। सिलेक्ट करने के बाद अब हमको क्या करना है, इसको इस पार्टीशन के ऊपर इसको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करेंगे तो ये जो है विंडोज़ install हो जाएगा। अब फ्रेंड्स आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि ये आपकी जो problem Windows CD driver is missing वाली प्रॉब्लम सोल्व हो गई है। आप इस तरह से आप, आप इसका इंस्टॉल कर सकते हैं। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको मेरे चैनल पर सभी तरह के हर सेक्टर के हर नॉलेज के वीडियो मिलते रहेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा।